दोस्तों, अगर आप numerology सीखना चाहते हैं,
अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं, यदि आप कुंडली सीखना चाहते
यदि आप वास्तु सीखना चाहते हैं,
दोस्तों इसके हर एक सेक्शन में 60-60 वीडियो मिलेंगे।
दोस्तों आज हम बात करते हैं कि आप अपने कुंडली में दोष कैसे पता लगा सकते हैं। कोई सा भी दोष अगर कुंडली में है, इसमें कोई गुना भाग जोड़ करने की जरूरत नहीं है। इजी वे में हम आपको समझाने का कोशिश कर रहे हैं, आप सिर्फ समझ लें तो आप सिर्फ घर समझना है आपको और कुछ गुना भाग करने की जरूरत नहीं है। देखिए दोस्तों, इसमें जो आपका लग्न कुंडली है, ये जो है ये लग्न कुंडली है, ठीक है, ये लग्न कुंडली है और इसमें यहाँ पे कोई भी नंबर हो सकता है। तो जैसे हमने यहाँ पे लिखा है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ये कोई कुछ भी हो सकता है। हम इसमें 5 से 6 दोष के बारे में बताएंगे और वो दोष अगर आप में है तो उसका निवारण कैसे हमको करना है। तो सबसे पहले हम दोष की बात करते हैं। तो जैसे ये 12 घर हुआ, 12 घर में आपका इसमें 4 भी लिखा सकता है, लिखा रह सकता है, 5 भी लिखा रह सकता है। अब हम सबसे पहले बात कर लेते हैं पितृदोष। पितृदोष में क्या होता है कि अगर सूर्य के साथ में, सूर्य के साथ में अगर राहु हो, ठीक है, सूर्य अगर यही हो, यही हो, यही हो, यही कहीं भी सूर्य के साथ में राहु हो या सूर्य के साथ में केतु हो, ठीक है, केतु यहाँ पे आप देखें या यहाँ पर देखें, कोई भी 12 घर में से कहीं भी सूर्य के साथ में राहु या सूर्य के साथ में केतु है या चंद्रमा के साथ में राहु है या चंद्रमा के साथ में केतु है, तो आपको पितृदोष लगता है। इसका उपाय भी आपको जरूरी करवाना है, जरूरी है इसका। उसके बाद इसमें ग्रहण दोष भी होता है। ग्रहण दोष होता है कि सूर्य, सूर्य की राहु की दृष्टि अगर सूर्य पे पड़ता है या चंद्रमा पे पड़ता है या केतु की दृष्टि पड़ता है, मतलब कि वो तो ग्रहण दोष का हम अलग वीडियो आपको दे चुके हैं, वो आप जो सिखाने का काम करते हैं उसमें वीडियो पड़ा है 7वां या 8वां पार्ट में, वो आप देख लें। सबसे पहले हम ये बात कर लेंगे पितृदोष। अगर ऐसा दोष है तो पितृदोष का आप निवारण करें, पितृदोष आप अपने कुंडली से हटाने का कोशिश करें। अगर कुंडली में एक भी ग्रहण दोष लगता है और इसी के कारण लगता है, वो दृष्टि पे पड़ता है तो दृष्टि से पता चलता है, लेकिन आपको यहाँ पे पितृदोष ही देखना है। ग्रहण दोष में एक लगता है या दो लगता है तो ग्रहण दोष भी कटाना जरूरी होता है, नहीं तो आपका काम जो है बहुत रुक रुक के होगा। आपका काम 100% होने के बाद भी रुक जाएगा, 99% पे, 98% पे, तो वो चीज जरूरी है। उसके बाद बात बात करते हैं दोस्तों मंगल दोष।
अब मंगल दोष, मंगल दोष कैसे बनता है? देखो दोस्तों, मंगल दोष बनता है अगर आपके कुंडली में, जैसे कि हम बात कर लें एक नंबर, चार नंबर, इस नंबर पे, यहाँ पे कुछ भी हो, इस घर में कोई भी नंबर हो, यहाँ पे अगर मंगल है, यहाँ पे मंगल है, यहाँ पे मंगल है, सातवें नंबर में मंगल है, या आठवें नंबर में है, या बारहवें नंबर में है, या दूसरे नंबर में है, क्या क्या बताए, एक, दो, चार, सात, आठ या बारहवा, इसमें अगर मंगल है तो आपको मंगल दोष लगता है। अब मंगल दोष दोस्तों इसमें कुछ नहीं करना करना होता है। मंगल दोष में सिर्फ कुंडली मिला के शादी करना जरूरी होता है, नहीं तो ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है शादी के बाद। और जिस पे मंगल दोष होता है वो थोड़ा ज्यादा बोलता है, ज्यादा मतलब कि गुस्सा आ जाता है उसको, तो इस चीज पर थोड़ा कमांड करने का वो आप कर्म से भी कर सकते हैं, नहीं तो मंगल दोष अगर कटवाना चाहते हैं तो कटवा सकते हैं, अदरवाइज इसमें कोई ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं होती है, आप उसमें ज्यादा कुछ फंसे नहीं। मंगल दोष जो होता है हम आपको प्रत्यक्ष में दिखाएंगे, बहुत अच्छी अच्छी। देखिए मंगल दोष जो आप बताएंगे बहुत यहाँ पे देखिए मंगल है, मंगल है, और ये कोई मामूली आदमी का कुंडली नहीं है। आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो ये एम करुणानिधि का कुंडली है। बहुत सा एक दोष आप देखिए, अब इसमें भी एक दोष है, बारहवें के साथ में राहु है, तो ये भी एक दोष है। तो आप उसमें कुछ ज्यादा समझने का नहीं है, सिर्फ आपको पता लगाना है कि अगर ऐसा दोष है, मंगल दोष का जो आदमी होता है वो बहुत अच्छा है। आज भ्रम बैठ, बैठा दिया गया है दिमाग में कि मंगल दोष खराब होता है, ऐसा नहीं है, सिर्फ शादी के वक्त में उसको ध्यान रखना पड़ता है। अब अब देखते हैं कि नीच दोष। दोस्तों आदमी आपको बोल सकता है कि नीच दोष जो है वो नीच का ग्रह जो है वो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है। नीच ग्रह जो होता है बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम से आपको निकाल सकता है। नीच ग्रह, किसी का नीच होना बहुत अच्छा फल भी देता है, ये बात भी आप समझ लीजिए, लेकिन वो कंडीशन अलग होता है। ज्यादातर कंडीशन में जो नीच ग्रह दोष होते हैं वो हम आपको बता देते हैं। इस घर में बारह घर में से किसी भी घर में सात नंबर के साथ में अगर सूर्य हो तो नीच दोष लगता है। अगर किसी में भी देख लीजिए, अगर आठ नंबर लिखा हुआ है और उसमें चंद्रमा है तो नीच दोष लगता है। ओम श्राम श्रीम श्रोम सह चंद्रमसे नमः का पाठ कीजिए, ओम घृणी सूर्याय नमः का पाठ कीजिए, मंगल का ओम अंगाराय नमः का पाठ कीजिए। चार नंबर, चार नंबर के साथ में मंगल अगर कहीं भी बैठा हो, गुरु है तो गुरु से रिलेटेड काम कीजिए, उसके बाद बुध है, ओम बुद्धाय नमः का जाप कीजिए। अगर शुक्र नीच का है, छठे नंबर के साथ में अगर शुक्र कहीं बैठा हुआ है तो ये नीच का है, तो इसका मतलब है इसमें क्या करना है, ओम द्रम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः या ओम सुम शुक्राय नमः का भी जाप कर सकते हैं, सन शनिचराय नमः का भी जाप कर सकते हैं। एक नंबर के साथ में शनि है। देखिए दोस्तों, ये नीच का शनि अगर नीच का है तो वो अच्छा हो जाएगा, अगर वो कुंडली में नीच का ग्रह बहुत मतलब बड़े बड़े राजा बना सकता है नीच का ग्रह, तो उसमें आपको फायदा करेगा अगर उसका जाप करेंगे तो। तो नीच दोष हो गया तो इससे आप उसका सुधार कर सकते हैं अगर वो फलित होना होगा। उसके लिए हम आपको कुंडली सिखाने वाले जो सीरीज चल रहा है उसमें हम आपको दे, दे रहे हैं, वो अभी फेसबुक पे चल रहा है, तो वहां भी आप सीख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं नीच दोष के बाद जो और कोई दोष होता है वो होता है Kaal Sarp Dosh. वो Kaal Sarp Dosh जो होता है वो दोस्तों उसमें Kaal Sarp Dosh में कुछ नहीं होता है, एक दोष वो भी होता है, चौथा नंबर होता है Kaal Sarp Dosh. तो Kaal Sarp Dosh में कुछ नहीं होता है। Kaal Sarp Dosh में जैसे कि यहाँ पे राहु है, सपोज कीजिए कि यहाँ पे अगर राहु बैठ गया है और यहाँ पे केतु बैठ गया है, ठीक है, और इसी के जस्ट इधर सब ग्रह अगर बैठा हुआ है तो उसमें Kaal Sarp Dosh लग गया है। दोस्तों ये थोड़ा खराब ग्रह हो, दोष होता है। इस दोष में आपको क्या करना है कि आप किसी कर्मकांडी पंडित जो होता है, जो कर्मकांड करवाता है, हमारे पास में तो कर्मकांड का ज्ञान नहीं है, बट जो कर्मकांड करवाता है उससे Kaal Sarp Dosh का जाप करवा सकते हैं। उसमें नाग का सांप लगता है, उसके बाद चांदी का बना हुआ होता है, बहुत कुछ उसको पानी में बहाया जाता है, तो उसका एक अलग फॉर्मेलिटी होता है, वो चीज करना जरूरी है Kaal Sarp Dosh अगर लग गया तो। अब हम बात कर लेते हैं पांचवा जो है वो है अंगकारक, अंगकारक दोष। अंगकारक दोष कब बनता है? किसी भी घर में, जैसे तो अष्टमेश पे डिपेंड करता है, अष्टम घर में, इस घर में अगर मंगल और राहु, किसी भी मत समझिए, इस घर में अगर मंगल प्लस राहु अगर हो, और डिग्री वाइज थोड़ा डिग्री आप मत देखिए, डिग्री में फिर आप फंस जाइएगा, सिर्फ मंगल और राहु है तो अंगारक दोष है। अच्छे किसी एस्ट्रोलॉजर से आप कुंडली दिखवाइए और अंगारक का आप जरूर उपाय कर लीजिए। श्रापित दोष, छठा नंबर है श्रापित दोष। श्रापित दोष, श्रापित दोष दोस्तों इसका ये जो दोष है ये भी बहुत अच्छा दोष होता है। श्रापित दोष खराब नहीं होता है, बहुत अच्छा होता है, लेकिन वो कुंडली के प्लेसमेंट पे, ग्रह के प्लेसमेंट पे डिपेंड करता है। लेकिन श्रापित दोष लगता कब है, तो शनि और राहु के युति से। अगर यहाँ पे शनि और राहु अगर है ग्यारहवें घर में, यहाँ पे आपका कोई भी नंबर है यहाँ पे, इसमें अगर शनि प्लस राहु बैठ गए हैं तो आप थोड़ा सा आप किसी जानकार एस्ट्रोलॉजर से आप अपना कुंडली दिखवाइए, थोड़ा सा प्रॉब्लम ये क्रिएट कर सकता है। श्रापित दोष, आप ये भी बता देते हैं कि आप यहाँ पे डर मत जाइएगा, श्रापित दोष जो है वो बहुत अच्छा भी होता है, लेकिन उसके लिए कंडीशन अलग होता है, वो हम यहाँ पे नहीं समझा सकते हैं, क्योंकि ये इजी वे में कुंडली समझने का एक विधि है जो इजी वे में समझ समझ सकते हैं। इससे मतलब कि ये अगर आप समझ लिए तो ये पिलर के तरह आपके दिमाग में फिक्स हो जाना चाहिए कि ऐसा ऐसा दोष है, अब उस दोष कब फलित होगा नहीं फलित होगा, इसके लिए आप तो कुंडली देखने वाला सीरीज, सीखने वाला सीरीज देखिए, नहीं तो आपको किसी एस्ट्रोलॉजर का सहायता लेना पड़ेगा। दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो इसे सब्सक्राइब कर ले चैनल को, बेल आइकन को दबा ले। वास्तु, astrology, Palmistry कुछ भी सीखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलते हैं एक नया वीडियो में, धन्यवाद।